All the students of Doubt by Boy, Fuzzle Boy, Primary School, Standard Second, Board B, Subject, Hindi Topic का नाम है तोता आज हमें तोता पे निबंद लिखना है आप ये पिक्चर देखो बच्चो आपको ये पिक्चर किसकी दिखाई दे रही है ये कौन सा बर्ड है येस ये है तोता और English में इसे कहते हैं Parrot आज इसके बारे में हम जानकारी जानेंगे भी और इस पर निबंद भी लिखेंगे तो चलो शुरू करें देखो आपको ये तोता दिख रहा है अब देखो अब मैं एक एक करके पूछूंगी तोते का रंग क्या होता है हरा इसकी चोँच देखो कैसी ये अलग सी एकदम है ना तो इसके बारे में आज हम सारी जानकारी लेंगे देखो तोता एक बहुत सुन्दर पक्षी है इसके पंक हरे रंग के होते हैं इसकी एक लाल रंग की चोच होती है इसकी चोंच मुड़ी हुई होती है तोते की गर्दन पर काले रंग के वृत्थ होते है खुल मिलाकर यह एक बेहत आकर्षप पक्षी होता है यह दाने, फल, पते, बीज, आम, एवं उबले चावल इत्यादी खाता है तोता बोलने वाला पक्षी है यह मनुश्य की आवाज बोल सकता है यह लगबख सभी गर्म देशों में पाया जाता है तोता सामान्य तया पेडों के बिल में रहता है कुछ लोग इस फक्षी को छोटे पिंजरे में बंद कर रखते हैं जो कदापी उचित नहीं है कुछ लोग तोते को अद्बुक चीजों के लिए प्रसिक्चित भी करते हैं तो आपके लिए हूंवख है स्चुरेंट्स तोते पर दस वाक्या आपको लिखने हैं देखों अभी फिर से हम थोड़ा रिवाइस करेंगे तोता एक बहुत सुन्दर पक्षी है इसके पंक हरे रंके होते है इसके चोँच लाल रंके होते है तोते बोलने वाले पक्षी है यह फल बीज दाने चावल इत्यादी खाता है तोता पेड़ों के बिल में रहता है तोता बड़ा तेज उड़ता है यह रंग बिरंगी प्रजातियों में पाया जाता है यह लगभग सभी गर्म देशों में पाये जाते है कुछ लोग तोते को छोटे पिंजरे में बंद करके रखते है जो कि अच्छी बात नहीं होती है तोता एक बहुत सुन्दर पक्षी होता है तोता एक ऐसा पक्षी है जिसे बोलना सिखाया जा सकता है तोते विबिन रंग के होते हैं लेकिन सब के अंडे पूरे सफेद रंग के ही होते हैं तोते की ओस्तन हायू 10 से 25 साल तक होती है इन्हें ज्यादातर फल खाना पसंद होता है बड़े पेडों की बिलो में या अपना गोसला बना कर रहते हैं तोते की लगबग 350 प्रजादियां पाई गई हैं तोते जुंड में रहने वाले पक्षी हैं तोते बड़ा तेज उड़ते हैं तोता बहुती समजदार और नटखट पक्षी है फिर से हम रिवाइज करेंगे तोता एक बुद्धिमान पक्षी है या दिखने में बहुत सुंदर पक्षी है इसकी चोच लाल रंकी होती है इसकी चोच मुड़ी हुई होती है तोते की गरदन में काला घेरा होता है या बीज, नट, आम, फल, अनाज, पत्ते इत्यादी खाते है इसके पैर बहुत मजबूत होते है जो की पेड़ पर चड़ने में सहायता भी करते है तोता एक बोलने वाला पक्षी है यह इनसानों की आवाद निकालने की काबिलियत रगता है अगर इसके सामने सब्दों को दोहराया जाता है तो यह उनको बोल सकता है जदा तर्या गरम देशों में पाया जाता है पेड़ों में घुसला बना कर रहते हैं ये कुछ लोग इसे घर में पिंजरे में भी रखते हैं मेरे सुजाओं में ये ठीक नहीं है कुछ लोग बढ़ियां चीजे करने के लिए इनको सिखाते भी है मैं तोतो को बहुत पसंद करती हूँ धन्यवाद and have a nice day students and who work for you students तुमको तोते पर दस वाक के निबंद लिखना है